Hello my dear students, previous video में हमने inner transition elements के बारे में पढ़ा था, वहाँ पर हमने inner transition elements को दो category में divide किया था, 4F series means lengthenoids and 5F series means actinoids, तो वहाँ पर हमने elements के बारे में बात नहीं की थी, सिर्फ atomic number देखे थे कि 14 elements होते हैं, जिनको हम lengthenoids में and actinoids में रखते हैं, 14-14 elements दोनों ही series में होते हैं, तो यहाँ पर हम lengthenoids के लिए trick लेकर आए हैं, बहुत ही बड़या धासू trick है, बहुत ही मज़ा आने वाला है आपको, ठीके, आपको lengthenoids के जो elements हैं, उनके नाम याद हो जाएंगे, electronic configuration भी याद हो जाएगा, और atomic number भी आज याद होने वाले हैं, साथ में symbol भी याद हो ठीके, तो tension बिल्कुल भी नहीं लेना है, ठीके, चलिए, तो सबसे पहले आप इसका screenshot ले लीजिए, क्योंकि बहुत सुंदर सुंदर लिखा है मैंने आपके लिए, ठीके, तो सबसे पहले हम थोड़ी सी lengthenoids की information ले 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 थे हैं, कि lengthenoids start कहां से होते हैं, तो lengthenoids start होते है सीरियम से जिसका atomic number होता है 58, यहां से start होते हैं, end कहां पर होते हैं, lutecium पर end होते हैं, जिसका atomic number होता है 71, ठीक है, इन्हें हम 4F सीरीज भी कहते हैं, क्योंकि last electron 4F orbital में inter करता है, और lengthenoids भी हम इन्हें कहते हैं, क्योंकि इनके जू properties होती हैं, वो कुछ-कुछ similar होती है lengthenum स ठीक है, तो इसलिए इनको lengthenoids भी हम कहते हैं, है न, lengthenoids और 4F series कहते हैं, ठीक है, चलिए, तो अब सबसे पहले हम trick देखेंगे, trick देखने से हमें क्या होगा कि element याद हो जाएंगे, और उनके symbol भी याद हो जाएंगे, ठीक है, तो सबसे पहले हम trick देखेंगे, ओके, तो first sentence है trick का, सीने पर नदी प्रेम की समाई, की का कोई मतलब नहीं है, यह silent है, तो की का कोई मतलब नहीं है, इसलिए मैंने bracket में लिखा है, तो first sentence है, सीने पर नदी प्रेम की समाई, है न, यहां तक first है, second है, you गदगद तब दिल हुआ, you गदगद तब दिल हुआ, first sentence easy है, सेकेंड भी इजी है, फर्स्ट क्या है, सीने पर नदी प्रेम की समाई, दूसरा क्या है, दूसरा सेंटेंस है, यू गदगद तब दिल हुआ, चलिए, तो element देखते हैं, नाम हम, सीने से सीरियम, पर से प्रेसोडीमियम, ठीक है, नदी से नियोडाइमियम, है ना, या से प्रोमिथियम, समाई, सेमेरियम, यू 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 ठीक है अब इनके सिंबल देखिए सीने से CE अटोमिक नंबर साथ साथ में चलते जाएंगे 58 से 71 तक ठीक है तो सीने से CE पर से PR नदी से ND प्रेम से PM समाई से SM U EU गदगद मिन्स GD तब TB दिल DY और हुआ मिन्स HO ठीक है बिलकुल इजी है है ना कोई प्रोबलम नहीं होनी चाहिए आई हो चलिए अब electronic configuration देखते हैं सीरियम का जो electronic configuration है उसका देखिए सबसे पहले atomic नंबर देखिए 58 है ठीक है तो 4F1 5D1 6S2 है ठीक है यहां तक लियर है अब देखिए प्रोमिथियम का देखेंगे आप तो यहां पर थोड़ा सा change होगा देखिए 4F3 6S2 है है ना D वाला जो orbital है यह हट गया है यहां पर electrons फि atomic number बढ़ाते जाना है और F में एक एक electron बढ़ाते जाना है चलिए तो 60 हुआ तो यहां पर 4F3 से 4F4 हो गया 6S2 as it is रहेगा सभी में देख लिजिए ठीक है डिफ्रेंस सिर्फ 4F में होगा क्योंकि हम 4F में electron इंटर कर रहे हैं लास्ट इलेक्ट्रों सो इसलिए इसको 4F series कह पहले ही Clear कर दिया है ठीक है अब 60 पर आएंगे तो 4F4 हो जाएका फिर 61 पर आएंगे तो 4F5 हो जाएगा 62 पर आएंगे तो 4F6 हो जाएगा 63 पर आएंगे तो 4F7 हो जाएगा अब 64 पर आंगे जैसे ही तो देखिए 4F F में कितने orbital होते हैं देखिए 1, 2, 3, 4, 5, 6 और 7 ठीक है 7 होते हैं तो एक एक electron हम सबसे पहले field करेंगे 4, 5, 6, 7 अब ये stable electronic configuration है या तो half field होने चाहिए या फिर full field होने चाहिए तो देखिए 4F7 के बाद में हम यहाँ पर 5D में start करने लग जाएंगे ठीक है तो ये हो जाएगा 4F7, 5D1, 6S2 ठीक है अब फिर 65 में देखिए फिर से यहाँ पर F में enter करने लग जाएंगे तो 4F9, 6S2 फिर 66 तो 4F10, 6S2 फिर 67 तो 4F11, 6S2 अब जैसे जैसे आगे बढ़ते जाएंगे तो 4F14 यानि कि 4F, F जो है वो fulfill हो जाएगा 14 electrons हो जाएगे तो stable electronic configuration हो जाएगा तो इसलिए D में ना भरते हुए फिर F में हम भरते हैं ठीक है तो I hope आपको अच्छे से clear हो चुका है जो first के 10 elements है lengthenoid series के उनके नाम atomic number, 7 में symbol trick क्या है और electronic configuration हम कैसे लिख सकते हैं ठीक है अब next 4 elements की जो trick है वो अभी हम देखने वाले है चलिए गाईज अब next 4 elements की trick हम सबसे पहले देख लेते हैं क्या है अरे तुम यार भी लुटवाओगी है ना भी भी इसमें count हो रहा है क्योंकि bracket में नहीं लिखा है मैंने ठीक है अरे तुम यार भी लुटवाओगे चलिए element के नहीं हम देख लेते हैं अरे से इर्बियम तुम से थूलियम यार भी यिटर्बियम है ना यार से य और बी से बी ठीक है तो यार भी मिन्स यिटर्बियम फिर लुटवाओगे तो लुटेशियम ठीक है तो अरे तुम यार भी लुटवाओगे इर्बियम थूलियम यिटर्बियम और लुटेशियम ठीक है अब इनके atomic number और symbol भी यहाँ पर लिखे है ER 68 TM 69 YB 70 और LU 71 है ना अरे तुम यार भी लुटवाओगे ठीक है अब electronic configuration देखिए 4F11 और 6S2 तक वहाँ पर था है ना होल भी हम तक था अब उससे आगे हम बढ़ेंगे तो 4F12 हो जाएगा 6S2 हो जाएगा फिर 4F13 6S2 4F14 6S2 अब F में तो fulfill हो चुका है तो अब D start हो जाएगा तो 4F14 5D1 6S2 ठीक है थोड़ा सा common sense लगाना है electronic configuration में और कुछ भी नहीं है गाईज है ना क्योंकि हमें पता है कि F में 7 orbital होते हैं मतलब 7 जो डिब्बे होते हैं यसा समझ लेते हैं तो वो होते हैं तो अगर half field है तो फिर D में चला जाएगा और फिर F में इंटर होने लग जाएगा last electron और यहाँ पर तो fulfill हो ही चुका है F orbital तो इसलिए D का हम use करने माले हैं यहाँ पर ठीक है तो यह electronic configuration थोड़ा सा common sense यहाँ पर रखना है ठीक है ट्रीक आपको I hope अच्छे से clear हो चुकी है है ना एक बार फिर से में revise करवा देता हूँ सीने पर नदी प्रेम की समाई यू गदगद तब दिल हुआ अरे तुम यार भी लुटवाओगे ठीक है तो I hope आज की जो trick थी lengthenoid elements को याद करने की है ना electronic configuration के से याद किया जाए यह बहुत ही बढ़िया तरीके से clear हो चुका है आपको अगर आपको actinoid series भी याद करनी है तो next video जरूर देख लीजिए वहाँ पर भी मैं आपके लिए trick लाने वाला हूँ चलिए मिलते हैं अब actinoid series वाले वीडियो में तब तक के लिए thank you so much जय हिन